नमस्कार दोस्तों, sports engineer में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है deepak bhalothiya और आज इस वीडियो में पांचवा पार्ट डिस्कस करेंगे हम Kinesiology and Biomechanics का। इससे पहले के पार्ट आपने नहीं देखे हैं तो चैनल पे प्लेलिस्ट है, वहाँ पे उनको जरूर चेकआउट कर लीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और सभी वीडियोस की पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। आपका कोई सवाल हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू कर रहे हैं। जोड़ तथा पेशियों में स्थित रिसेप्टरों को कहा जाता है। हमारे जो मसल्स हैं और जॉइंट्स हैं उन दोनों में रिसेप्टर लगे होते हैं, मतलब इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करने के लिए ये रिसेप्टर लगे होते हैं, उनको क्या बोलते हैं? राइट आंसर इज प्रोप्रियोसेप्टर। अब देखिए, बहुत ही एक इंटरेस्टिंग बात आपको मैं बताता हूं। आपने नाम सुना होगा सिक्स्थ सेंस। तो मसल्स की जब हम बात करते हैं उसमें प्रोप्रियोसेप्टर हैं, उनको सिक्स्थ सेंस बोला जाता है। ये किस तरीके से होता है देखिए, कुछ पेशेंट्स ऐसे देखे गए हैं कि वो अपने बॉडी पार्ट्स को सही से पहचान नहीं पाते। इसका मतलब ये हो गया कि उनको अगर बोला जाए कि आप अपने नाक पर हाथ रखिए तो वो नाक की जगह पहले, पहले होठों पे, फिर सर पे, और नाक तक पहुंचने में उनको टाइम लगता है। सही तरीके से वो अपनी जो बॉडी पार्ट्स हैं उनको पहचान नहीं पाते। और जब उनकी आंख बंद कर दी जाती है तब तो उनके लिए ये बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो ये जो कंडीशन है ये आती है प्रोप्रियोसेप्टर हैं वो बॉडी में सही से काम नहीं कर रहे, इसकी वजह से ये कंडीशन आती है। ऐसे ही जब हम छोटे बच्चे को बोलते हैं कि आंख कहाँ पे है, नाक कहाँ पे है, मुंह कहाँ पे है, या फिर हेड कौन सा है, तो ये सब चीज़ें हम करते हैं बच्चे के जो प्रोप्रियोसेप्टर हैं उनको मजबूत करने के लिए। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है। आजकल ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स आ रहे हैं जिनमें इनकी कमी देखी जाती है। नेक्स्ट है, जैव ऊर्जा का रूप नहीं होता है। इन चार ऑप्शंस में से हमें बताना है कि बायो एनर्जी का कौन सा रूप नहीं है। राइट आंसर इज ऑक्सीजन, क्योंकि ऑक्सीजन जो है वो हमें जीने के लिए आवश्यक होती है। ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट हमें सांस लेने में होती है। और बाकी जो है मॉलिक्यूलर, केमिकल और ऑप्टिकल, ये तीनों बायो एनर्जी के पार्ट हैं। इन तीनों से हम एनर्जी बनाते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, स्क्वाट अवस्था में रोके रखने के दौरान किस प्रकार का पेशी संकुचन होता है? स्क्वाट कंडीशन आपको पता होगा कौन सी होती है, अभी हम देख लेंगे। उस कंडीशन में हमें बताना है कि जब हम उस एक्सरसाइज को रोक के रख लेते हैं, उस कंडीशन में ही रहते हैं, उसको क्या बोलते हैं? राइट आंसर इज आइसोमेट्रिक। मैंने आपको बताया था कि आइसोमेट्रिक के अंदर आपकी जो मसल की लेंथ है उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, आपकी मसल वैसी की वैसी ही रहती है। आइसो का मतलब होता है कांस्टेंट या फिर जो चेंज नहीं होता, मैट्रिक का मतलब होता है मेजरमेंट या फिर लंबाई। ये देखिए, ये है स्क्वाट कंडीशन। इस कंडीशन में जब हम स्थिर होते हैं हम इस कंडीशन में अपने आप को होल्ड कर लेते हैं, उसको बोलते हैं आइसोमेट्रिक कंडीशन। आइसोटोनिक और आइसोकाइनेटिक के बारे में मैं आपको स्पोर्ट्स ट्रेनिंग की क्लास में बता चुका हूं, तो मैं इसको दोबारा डिस्कस नहीं करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंज जॉइंट को कहा जाता है। ऑप्शंस आपके सामने है। हिंज जॉइंट को क्या बोलते हैं? मूवेबल जॉइंट। ये देखिए, ये आपका हिंज जॉइंट है, ये मूव कर सकता है दोनों साइड में, इसलिए इसको मूवेबल जॉइंट्स की कैटेगरी में रखा जाता है। पांचवा क्वेश्चन है, मानव शरीर में कितने प्रकार के जोड़ होते हैं? जॉइंट्स का हमें पूछ लिया गया है कि वो कितने प्रकार के होते हैं, तो वो होते हैं तीन। ए इज करेक्ट आंसर. देख लेते हैं किस तरीके से होते हैं। ये देखिए, ये मेनली तीन टाइप के जॉइंट होते हैं हमारी बॉडी के अंदर, फिब्रस, कार्टिलेजिनियस और साइनोवियल। फिब्रस जॉइंट्स को बोला जाता है इमूवेबल जॉइंट्स, जो हमारी खोपड़ी के अंदर होते हैं, हमारी स्कल के अंदर होते हैं, जो जॉइंट्स बिल्कुल हिलते नहीं हैं, एकदम स्टेबल रहते हैं, वो होते हैं फिब्रस। और कार्टिलेजिनियस होते हैं हमारी वर्टिब्रा के अंदर, आपकी जो पीछे की रीढ़ की हड्डी होती है, स्पाइन होती है, उसके अंदर कार्टिलेजिनस जॉइंट होते हैं, जिनको सेमी मूवेबल बोलते हैं, जो थोड़ा थोड़ा मूव भी कर सकते हैं। उसके बाद में आते हैं साइनोवियल जॉइंट, और ये फ्रीली मूवेबल होते हैं, ये कम से कम दो या तीन डायमेंशन में मूव कर सकते हैं। अब इन दोनों की बात तो हमने कर ली। अब साइनोवियल जॉइंट्स को देखते हैं। ये मेनली छह प्रकार के होते हैं, pivot, saddle, plane, hinge, condyloid और ball and socket. Pivot joint होता है गर्दन के अंदर, हिंज जॉइंट कोहनी और घुटने के अंदर होता है, सैडल जॉइंट होता है आपका अंगूठे के अंदर, कॉन्डिलॉइड जॉइंट होते हैं आपकी उंगलियों और फोरआर्म के अंदर, प्लेन जॉइंट होता है आपका टखने में, और बॉल एंड सॉकेट जॉइंट को हम देख चुके हैं कि वो आपकी हिप में और शोल्डर में पाया जाता है। तो इस तरीके से इनका पूरा ही चार्ट है, इसको आप समझ लीजिए। मेनली तीन टाइप के जॉइंट होते हैं, लेकिन साइनोवियल में जब हम बात करते हैं तो छह टाइप के जॉइंट्स की हम बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि कोई खिलाड़ी चलता है तो चलते समय हाथों और पैरों में होने वाली क्रिया में कौन सी गति होती है? राइट आंसर देख लेते हैं क्या इसका, कोणीय गति, एंगुलर मोशन होता है, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये देखिए ये किस तरीके से है, ये एक चलने की कंडीशन है, उसमें आगे पीछे जो ये मूवमेंट हो रहे हैं, ये एंगल में एक मूवमेंट हो रहे हैं। तो ये किस तरीके से होते हैं देखिए, एक बार जब पैर पीछे होता है तो एंगल ये बनता है, उसके बाद में ये एंगल, और सामने जब ज्यादा आगे पैर चला जाता है तो उसमें ये एंगल बनता है। तो ये तो हमारे हो गए पैर के एंगल, उसी तरीके से हमारे हाथ के एंगल भी होते हैं। तो ये जो एक्टिविटीज पूरी होती हैं ये एंगुलर मोशन के अंदर आती हैं, कोणीय गति के अंदर आती हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से द्वितीय प्रकार के लीवर का उदाहरण है। सेकंड टाइप ऑफ लीवर के बारे में हमें बताना है कि इनमें से कौन सा वो एग्जाम्पल है। ऑप्शंस देखिए, राइट आंसर आपको बता रहा हूं मैं, बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये देखिए ये पुशअप कर रहा है। सेकंड टाइप लीवर में क्या होता है, उसमें जो आपका लोड है वो बीच में होता है, एक साइड में फलक्रम या एक्सिस होता है और दूसरी साइड में फोर्स होता है। तो उसी तरीके से यहाँ पे हम देख सकते हैं कि आपके जो पैर हैं वो एक्सिस का काम कर रहे हैं, यहाँ से आपका एफर्ट लग रहा है और ये आप रेजिस्टेंस दे रहे हो। इस तरीके से ये सेकंड टाइप लीवर का एग्जाम्पल बन जाता है।
अगला क्वेश्चन है, कौन सा प्रोजेक्टाइल का उदाहरण है? प्रोजेक्टाइल मोशन के बारे में हमें बताना है। चार ऑप्शंस हैं। राइट आंसर is हवा में फेंकी हुई गेंद। आपको पता होगा प्रोजेक्टाइल मोशन क्या होता है। ये देखिए, इस मोशन को बोला जाता है प्रोजेक्टाइल मोशन। ये ऐसे भी हो सकता है और ये इस तरीके से भी हो सकता है। तो ये जो तीनों कंडीशन बनती हैं उनको बोलते हैं हम पैराबोला और इस मोशन को बोलते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन। नवा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ग्लाइडिंग जॉइंट का उदाहरण है? ग्लाइडिंग जॉइंट का एग्जांपल हमें बताना है। राइट आंसर is carpal और टार्सल जॉइंट। ये कहां पे होते हैं ये देख लेते हैं। ये देखिए, ये हमारे फोर आर्म और उंगलियों के बीच में जो जॉइंट होते हैं उनको बोलते हैं कार्पल जॉइंट, और टार्सल जॉइंट होते हैं हमारे पैर के अंदर। इनमें आप ध्यान में रखिए, जो हमारे हाथ के अंगूठे का जॉइंट होता है वो एकमात्र जॉइंट का उदाहरण है सैडल जॉइंट का। इसको आप भूलिए मत। अंगूठे के अलावा जो भी हमारे जॉइंट आएंगे वो आएंगे हाथों में तो होते हैं कार्पल और पैरों में होते हैं टार्सल जॉइंट्स। अगला क्वेश्चन है, धावक ट्रैक में दौड़ते समय मोड़ पर बाईं ओर क्यों झुकता है? कोई एथलेटिक ट्रैक है, उसके अंदर कोई एथलीट दौड़ रहा है, तो वो ट्रैक में अंदर की तरफ क्यों झुकता है, बाहर की तरफ क्यों नहीं चला जाता है, ये हमें बताना है। राइट आंसर is अभिकेंद्रीय बल के कारण। अब देखिए, कोई भी जब सर्कुलर मोशन होती है, वृत्ताकार जब भी गति होगी तो उसमें दो बल काम करेंगे। एक तो होगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, दूसरा होगा सेंट्रीपिटल फोर्स। सेंट्रीपिटल फोर्स को हिंदी में बोलते हैं अभिकेंद्रीय बल और सेंट्रीफ्यूगल को बोलते हैं अपकेंद्रीय बल। अब देखिए, सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल में आपको अगर कंफ्यूजन हो तो मैं आपको छोटा सा एक ट्रिक बता देता हूं, उससे आप इनको याद कर सकते हो। देखिए, सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है अंदर की साइड में, तो जब भी हम किसी चीज को पीटते हैं तो वो अंदर की साइड में बैठ जाती है। जैसे कि कोई लोहे का बॉक्स है, उसको हम हैमर से, हथौड़े से पीट रहे हैं तो वो अंदर की तरफ बैठ जाएगा। तो हम क्या कर रहे हैं, उसको पीट रहे हैं। तो उसी तरीके से अब इसको ध्यान में रखिए कि सेंट्रीपिटल में जो फोर्स लगेगा वो अंदर की तरफ में लगेगा और सेंट्रीफ्यूगल जो फोर्स है वो लगेगा सेंटर से बाहर की तरफ में। ये एक याद करने का तरीका है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लंबी अस्थियों का मानव शरीर में क्या कार्य है? What is the function of long bones in human body? Last videos में भी ऐसा एक हमारा क्वेश्चन था, उसमें गलत आंसर बता दिया था। वैसे उस वीडियो के कमेंट्स में सबसे ऊपर मैंने कमेंट पिन करके उसको करेक्ट कर दिया है, लेकिन इस क्वेश्चन को मैं दोबारा लेकर आया हूं जिससे कि आपको कंफर्म हो जाए कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए विद एक्सप्लेनेशन। तो देखिए, इसका राइट आंसर क्या है, उत्तोलक की तरह कार्य करने में, एक्ट एज ए लीवर। तो लीवर देखिए क्या होता है, हमारी बॉडी में जब हम फोर्स लगाते हैं तो हमारी बोन्स उसमें हमारी मदद करती हैं।
और जो मदद करने का काम है वो करते हैं लीवर्स, और वो लीवर्स हमारी बॉडी में कौन होती हैं? बोन्स होती हैं, हड्डियां होती हैं। तो इसको आप समझ लीजिए कि लंबी हड्डियां हमारी ह्यूमन बॉडी में लीवर के रूप में काम करेंगी। पहले के वीडियो में अगर आपने इस क्वेश्चन में उस गलती को देख लिया है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप कंफ्यूज हैं कि उनमें से कौन सा आंसर सही है तो लंबी जो बोन्स हैं वो लीवर के रूप में कार्य करेंगी, यही आंसर सही है, उसमें आप सही कर लीजिए। बारहवां क्वेश्चन है, किस जॉइंट में अस्थि को 360 डिग्री में घुमाया जा सकता है? 360 का मतलब ये हो गया, यहाँ पे कोई है और वो यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरी एक सर्कल में गति कर सकता है। ऐसा कौन सा एक जॉइंट हमारी बॉडी के अंदर? Right answer is ball and socket. ये देखिए, इस तरीके से हमारे शोल्डर और हिप का जॉइंट होता है, इसमें दोनों हड्डियां इस तरीके से अटैच होती हैं और ये पूरा 360 डिग्री घूम सकता है। देखिए ये एरो आपको दिखाई दे रही है, ये पूरा चारों तरफ मूव कर सकती है, चारों तरफ घूम सकती है। आप अपने हाथ को भी दोनों साइड घुमा सकते हो, एक बार राइट में और एक बार लेफ्ट में। तेरहवां क्वेश्चन है, Biomechanics के शब्दों में गुरुत्वाकर्षण का हमारे ऊपर क्या असर होता है? Biomechanics के टर्म्स में बताना है कि ग्रेविटी का हमारे ऊपर क्या फर्क पड़ेगा। राइट आंसर इज भार। तो इसको कैसे समझना है ये आप देख लीजिए कि कोई भी जो वस्तु है वो जितनी ज्यादा भारी होगी उस पर ग्रेविटी उतनी ही ज्यादा लगेगी। तो देखिए, एक कोई बहुत मोटा इंसान है और एक बहुत ही पतला है, तो इनमें से ज्यादा जो ग्रेविटेशनल फोर्स महसूस करेगा वो करेगा एक मोटा इंसान। पतले इंसान में ग्रेविटी कम लगेगी, उसको ग्रेविटी का अनुभव कम होगा। ये बहुत ही सिंपल सी बात है ग्रेविटी के बारे में कि गुरुत्वाकर्षण बल जितना ज़्यादा भार होगा उसके ऊपर ज़्यादा लगता है और कम भार होगा उसके ऊपर कम लगेगा। नेक्स्ट है, प्लांटर फ्लेक्शन गतिविधि केवल होती है। आपको पता होगा प्लांटर फ्लेक्शन कहाँ होता है? Right answer is ankle. D हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये देखिए, टखने के अंदर दो टाइप के फ्लेक्शन होते हैं, एक होता है डोर्सीफ्लेक्शन और दूसरा होता है प्लांटर फ्लेक्शन। डोर्सीफ्लेक्शन में आपका पंजा ऊपर की तरफ मूव करेगा और प्लांटर फ्लेक्शन में नीचे की तरफ मूव करेगा। इसमें फ्लेक्शन और एक्सटेंशन हम दो वर्ड देखते हैं, वो नहीं होते। टखने में दो नए नाम दिए गए हैं जिनको बोलते हैं डोर्सीफ्लेक्शन और प्लांटर फ्लेक्शन। लास्ट क्वेश्चन है, जंपिंग जैक में हाथ को बगल में उठाना इनमें से एक उदाहरण है। जंपिंग जैक एक टाइप की एक्सरसाइज होती है, हम उसको भी देखेंगे, लेकिन हाथ को जब ऊपर उठाया जाता है उसको क्या बोलते हैं इसमें? राइट आंसर इज एबडक्शन. आपको मैंने बताया हुआ है कि एडक्शन और एबडक्शन में क्या अंतर है। एडक्शन मतलब ऐड होते हैं, कोई जब मूवमेंट होगी वो आपकी बॉडी की तरफ ऐड हो रही है उसको बोलते हैं एडक्शन, और आपकी बॉडी से दूर जा रही है कोई मूवमेंट उसको बोलते हैं एबडक्शन। इन दोनों में यही फर्क है। ये देखिए, ये जंपिंग जैक की एक्सरसाइज है, इसमें जंप करके ये एक्सरसाइज की जाती है। तो इसमें हाथ जब ऊपर जाते हैं तो कौन सी मूवमेंट हो गई ये हमें बताना था। तो हाथ जब ऊपर जाएंगे तो पहले हाथ ऐसे थे और ये दूर जा रहे हैं, तो दूर में क्या हो जाएगा, ये एबडक्शन हो जाएगा।
और जब हाथ वापस नीचे आ गए वो हो जाएगा इसका एडक्शन। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइए। लाइक कर सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक खुश रहिए, हेल्दी रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।